हाई गाईज वेल्कम बैक टु मैं चानल मैं हूं सुगा मौर मेरे चानल पर फिर से एक बर आपको स्वागत है तो आज का टॉपिक सम डिफरेंट टॉपिक है बिकॉस आज मैं आपको एक चीज बता रही हूं जैसे मैं अभी तक बोलती है हूं कि मिठा छोड़ दीजे मिठा अपको सर्दी नहीं लगेगी आपको बोडी में कॉफ नहीं रहेगा आपको बिल्कुल भी जो है बोडी में चरबी नहीं चड़ेगी मुटापा नहीं चड़ेगा इवन आप पिसलिम होते चले जाओगग और लेकिन हाँ सिर्फ सर्दियो भर आपको इसे लेना है बताऊंगी कितनल एमांट में लेना है एक बार चरबू ट्राइ करिएगा मेरे क्याने से क्योंकि मेरी यम्मी रेसिपी में से एक है तो टाइम को बेस्ट नहीं करते हैं वीडियो की तरह पड़ता है लें उससे पहले जिन लोगों ने भी चानल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया पटापट से सब्सक्राइब करिया और जो एक छोटी सी बैल आइकन लगिए उसे प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूले गवर्ना मेरे वीडियो का आपको बिल्कुल भी ओप्शन नहीं आएंगे आपको मेरे वीडियो नहीं मिलेंगे तो टाइम को बेस नहीं करते हैं और चले चलते हैं वीडियो की तरह इस रेसिपी के लिए आपको चाहिए एक पान या पे तवा यह मेरा मिट्टी का तवा है आप देख सकते हैं और मैंने सिर्फ 100 रुपे का यह खरीदा था एक मेले से इसलिए एक ब्लैक है यह जंदन नहीं है और इसके बाद आपको चाहिए वन टेबल स्पून भर के अजवाई और इसे आपको रोस करना है लाइफ ब्रॉण यारि कि आपको मेहक आने लगी कि इसकी खुश्बू आन इसे खास बात यह है तो इसे मैं रोस्ट करने हूं धियर निव्धि में आज पर उसके बाद हम दूसरा स्टैप अपना फॉलो करते हैं गुड़ लेते हैं और कद्दू कस लेते हैं क्योंकि यही एक ऐसा है जो इस गुल को हम पी सकते हैं क्योंकि ना यह ग्राइंड हो सकत है और इसके बाद हम इसमें अड़ करेंगे अपनी गरम अजमाई तो यह देखिए जो मेरी अट्वाइन है वह भी रोस को तुकी है और इसको इसमें गरम ही गरम अड़ करना है इसके क्या होगा जो हमारा गुड़ है वह गुड़ भी पिगल जाएगा गुड़ बहुत जदा अमाउंट में आपको नहीं लेना है सफिशेंट अमाउंट में लेना है और हो सके तो देशी गुड़ लेना है उसके बाद हाथों पे थोड़ा सा घी या ओयल लगाए जिससे कि यह आपको चिपके नहीं और हमें इसे छोटे-छोटे लड़ू बनाने हैं आप चाहे तो अज्वाइन को पीज भी सकते हैं मैं नहीं पीजती हूँ और प्रेंट्स यकीन मानिए यह लड़ू फाट बर्नर को बहुत अच्छा काम करेगा आपके मीठे की क्रेविंग को बहुत कम करेगा और सेकंड चीज आपको सर्दी नहीं लगने देगा जिनको भी हड्डियों में प्रॉब्लम रहती है उनके साथ जैसे की आपने सुना होगा गाउमाले कहते हैं जब पुर्वयया आती है तो हड्डियों के दर्द या पुरानी चोप में दर्द होना स्टार्ट हो जाता है तो यह उसको भी बहुत अच्छे से करेगी और जरूर ट्राइ करिएगा तो अभी मैं जस लड्डू बना रही थी मैंने सुछा आप लोगों के साथ यह वीडियो फिनिश करती हूँ तो इस लड्डू को आप मॉर्णि में ले सकते हैं जब भी आपके मीठे के क्रेविंग आप ले सकते हैं दो से तीन लड्डू इनक है एक दिन के लिए और टेस्टी भी लगते हैं ट्राइ जरूर करिएगा जैसा भी रिवी हो मेरे साथ जरूर शेयर करिएगा कितनी यम्मी सी रेसिपी है और इसके साथ आप बहुत अच्छा सा लॉस करोगो क्योंकि कहीं न गहीं आपकी बोड़ी को भी मीठे की जुरत होती है तो एक बार जरूर करिएगा सिर्फ सर्दियों पर अगर सर्दियो के बाद आपने ट्राइगा था आपको पाहिसी दिक्कत हो सकती है और बहुत सारे दिक्कते हो सकती है वीडियो जरा साथ इंफोर्मेटिव लगा हो तो लाइक कर दिजिए गा चानल पसंद आए और पता कि लिबाइ!